नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ चेतन पेंढारकर और आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल कंप्यूटर में। आज हम DNS server के बारे में जानेंगे। दोस्तों, DNS server एक प्रकार की हमारी टेलीफोन डायरेक्टरी होती है। अगर आपने कभी लैंडलाइन टेलीफोन डायरेक्टरी यूज़ करी होगी तो शायद आपको पता होगा जिस प्रकार से लैंडलाइन टेलीफोन डायरेक्टरी के अंदर हम किसी व्यक्ति का फ़ोन नंबर search कर सकते थे, उसी प्रकार से यहाँ पर हमारा जो DNS server होता है वह हर होस्ट नेम के लिए आईपी एड्रेस और हर आईपी एड्रेस के लिए एक होस्ट नेम का रिकॉर्ड रखता है। यहाँ विभिन्न प्रकार के रिकॉर्ड्स होते हैं, A record, triple A record, M X record, इनके बारे में भी हम आगे जानेंगे। तो सबसे पहले हम हमारे DNS server पर चलते हैं और वहाँ पर उसका एक ओवरव्यू देख लेते हैं पहले। तो DNS server स्टार्ट करने के लिए मैं स्टार्ट मेनू पर जाऊंगा, windows एडमिनिस्ट्रेटिव टूल्स पर क्लिक करूंगा, DNS पर डबल क्लिक करूंगा और इस स्क्रीन को मैं मैक्सिमाइज कर लेता हूं। मेरी DNS manager window maximise हो चुकी है। यहाँ पर आप देखेंगे DNS के अंदर एक server मुझे दिख रहा है, server dc 2019, जो कि मेरा domain कंट्रोलर प्लस DNS है। इसी server के ऊपर मैंने DNS server सर्विस भी install करी हुई है। मैं इसे एक्सपांड कर लेता हूँ। दोस्तों, server dc 2019 पर मैं सबसे पहले राइट क्लिक करता हूं और इन सारे ऑप्शंस को हम समझते हैं क्या-क्या होते हैं ये। तो यहाँ पर सबसे पहले DNS server dc 2019 में सबसे पहला ऑप्शन है मेरे पास कॉन्फ़िगर DNS server. यहाँ पर जाकर मैं forward lookup zone, reverse lookup zone, route hints, इन प्रकार की कुछ इंफॉर्मेशंस को मैं यहाँ पर कॉन्फ़िगर कर सकता हूँ। server dc 2019 पर एक न्यू जोन भी मैं क्रिएट कर सकता हूँ। सेट एजिंग और स्केवेजिंग फॉर ऑल जोन्स, यह क्या होता है, तो मैं इस पर एक बार क्लिक करता हूँ। दोस्तों, यह यहाँ पर मैं टाइम डिफाइन कर सकता हूँ नॉन रिफ्रेश इंटरवल और रिफ्रेश इंटरवल के लिए। तो दोस्तों, यहाँ क्या होता है कि, अ, DNS server अपने पास काफ़ी सारे होस्ट नेम्स और आईपी एड्रेस का रिकॉर्ड रखता है। तो यहाँ हम server को यह बताते हैं कि कितने इंटरवल के बाद में आपको उस एंट्री को रिफ्रेश करना है और कितने इंटरवल के बाद में आप उस रिकॉर्ड को स्केवेंज कर सकते हैं। स्केवेंज का मतलब होता है कि उसे आप डंप कर सकते हैं, कचरे में डाल सकते हैं, कह सकते हैं हम। तो DNS server अपने रिकॉर्ड्स को बार-बार रिफ्रेश करता रहता है, वो जाकर चेक करता रहता है कि होस्ट नेम अवेलेबल है या नहीं है। अगर इस domain के बाहर का अगर कोई रिकॉर्ड है तो वह उस DNS server पे जाकर चेक करेगा कि वह रिकॉर्ड उस DNS server पर अभी मौजूद है या नहीं है। अगर नहीं है तो ऐसे रिकॉर्ड्स को स्केवेंज रिकॉर्ड कर कर अलग कर दिया जाता है। कैंसिल बटन पर क्लिक करता हूँ।
नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं स्केवेंज स्टेल रिसोर्स रिकॉर्ड। तो ऐसे सारे रिसोर्स रिकॉर्ड्स जो कि हम डंप कर चुके हैं या कचरे में डाल चुके हैं, उनको हमारे रिकॉर्ड्स से या हमारे DNS server से हटाने के लिए scavenge stale record resource record पर मैं क्लिक करूँगा। Do you want to scavenge all stale resource records? Yes. और इस प्रकार से सारे पुराने रिकॉर्ड्स जो कि हम डंप कर चुके हैं उन्हें हम डिलीट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास अपडेट server डेटा फाइल्स। तो दोस्तों क्या होगा कि हमने अभी बहुत सारी प्रोसेस यहाँ पर करी, स्केवेंज स्टेल रिकॉर्ड्स को हमने डिलीट किया, तो इस ऑप्शन पर क्लिक करने से हमारा DNS server का जो डेटाबेस फाइल है उसे हम अपडेट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है क्लियर कैशे। दोस्तों क्या होता है कि हमारा जो DNS server है यह किस domain का है, कॉम्पिटल डॉट लोकल का। तो यह ये जो DNS server है इसी domain के लिए रूट domain है, मतलब यहाँ की सारी इंफॉर्मेशन इसे ही मैनेज करनी है। लेकिन अगर हम किसी दूसरे domain की इंफॉर्मेशन अगर हम चाहते हैं तो हमारा DNS server उस डो, domain के उस DNS server को कांटेक्ट करके वहाँ से रिसोर्स रिकॉर्ड लाकर हमें प्रेजेंट करता है और उसकी एक लोकल कैशे कॉपी अपने पास रख लेता है, जिससे भविष्य में अगर हम पूछें तो उस रिकॉर्ड से हमें यह उस होस्ट नेम के का लुकअप क्वेरी हमें लाकर दे देता है। तो क्लियर कैशे करने से ऐसे सारे रिकॉर्ड्स डिलीट हो जाएँगे और हमारा DNS server फिर से उन DNS server पर जाकर उन होस्ट नेम की इंफॉर्मेशन लाकर search करेगा। तो ऐसा हमें तब करना होता है जब हम कोई एक पर्टिकुलर वेबसाइट search कर रहे हैं, काफ़ी समय से यूज़ कर रहे हैं और अचानक से वह चलना बंद हो गई है, क्योंकि हो सकता है कि वह किसी दूसरे आईपी एड्रेस पर माइग्रेट हो गई हो और हम पुराने आईपी एड्रेस पर ही लुकअप कर रहे हों। तो क्लियर कैशे करने से जो कैशे फाइल हमारे server पर क्रिएट हुई है उसकी वो डिलीट हो जाती है। लॉन्च एनएस लुकअप से हम किसी आईपी एड्रेस को या होस्ट नेम को लुकअप कर सकते हैं, जैसे www.google.com। आप यहाँ देखेंगे google.com के लिए मुझे एड्रेस लाकर दिया है, आईपी एड्रेस लाकर मेरे DNS server ने, उसका ऑथोरिटी आंसर यहाँ पर आ गया है। अब मैं इस आईपी एड्रेस को एक बार डाल के देखता हूँ, तो क्योंकि मेरा जो server एड्रेस है टेन ज़ीरो टू हंड्रेड, उसके पास इसकी रिवर्स लुकअप इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो मुझे कोई इन्फॉर्मेशन यहाँ नहीं दिखी, सिर्फ अननोन लिखा हुआ आ गया। तो इस प्रकार से हम लुकअप करके चेक कर सकते हैं कि एक पर्टिकुलर होस्ट नेम का आईपी क्या है और इस आईपी के लिए क्या होस्ट नेम असाइंड है।
अब हम नेक्स्ट चलते हैं ऑल टास्क। तो यहाँ पर जाकर हम server को start, stop, pause, resume, restart यह सब कर सकते हैं। व्यू में जाकर हम हमारे server पेन का व्यू चेंज कर सकते हैं। डिलीट से हम इस server को यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। रिफ्रेश से server की स्टेट रिफ्रेश हो जाएगी। एक्सपोर्ट लिस्ट से इस server के अंदर जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसे हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं हम प्रॉपर्टीज़ पर। प्रॉपर्टीज़ के अंदर दोस्तों काफ़ी सारे ऑप्शंस होते हैं। पहला ऑप्शन होता है इंटरफेस। तो फिलहाल हमारे server के ऊपर एक ही इंटरफेस है। अगर मल्टीपल इंटरफेसेस हों तो हम इसे यहाँ डिफाइन कर सकते हैं कि किस किस इंटरफेस पर DNS server को अपनी सर्विसेज प्रदान करनी है। फॉरवर्डर्स के अंदर हम वह आईपी डिफाइन करते हैं जहाँ से अगर हमारे server के पास किसी Domain नेम की इंफॉर्मेशन ना हो तो वो कहाँ जाकर search करे, उस रिक्वेस्ट को वो कहाँ फॉरवर्ड करे। तो यहाँ पर हम फॉरवर्डर्स की इंफॉर्मेशन यहाँ डाल सकते हैं। एडवांस पर जाकर हम कुछ ऑप्शंस हमारे सेट कर सकते हैं। रूट हिंट्स, दोस्तों रूट हिंट्स वह server होते हैं जो कि domain DNS इंफ्रास्ट्रक्चर के रूट सर्वर्स होते हैं। इन DNS सर्वर्स के पास दुनिया के सारे DNS और Domain नेम्स की इंफॉर्मेशन होती है, ग्लोबल डोमेन्स की। तो अगर आपके DNS server के पास किसी पर्टिकुलर domain की या होस्ट नेम की अगर इंफॉर्मेशन नहीं है तो सबसे लास्ट हमारा जो server है वो इन रूट इन रूट server पर जाकर वहाँ से इंफॉर्मेशन फेच करके लाता है। उसके बाद डीबगिंग लॉग, यहाँ से हम आउटगोइंग, इनगोइंग, आउटगोइंग और इनकमिंग पैकेट्स को हम यहाँ पर TCP/UDP में ट्रेस करके उनके लॉग्स चेक कर सकते हैं, क्या लॉग्स, क्या पैकेट्स जा रहे हैं, क्या पैकेट्स आ रहे हैं। इवेंट लॉगिंग में हम हमारे DNS server की लॉग इन्फॉर्मेशन रिकॉर्ड कर सकते हैं, क्या-क्या लॉग्स हमको रिकॉर्ड करने हैं वो हम यहाँ से सेट कर सकते हैं। लॉग इन्फॉर्मेशन में हमें यह पता पड़ जाएगा कि क्या-क्या एक्टिविटीज़ DNS server कर रहा है। मॉनिटरिंग के द्वारा हम हमारे DNS server की मॉनिटरिंग कर सकते हैं। सिक्योरिटी में हम यह डिफाइन कर सकते हैं कि कौन व्यक्ति या कौन user या कौन सा group हमारे DNS server पर क्या-क्या चीज़ें कर पाएगा, क्या-क्या एक्सेस हमें उसे देनी है। तो दोस्तों इस प्रकार से हम हमारे DNS server को मैनेज कर सकते हैं। यह सारे ऑप्शंस यहाँ पर थे। हमने एक ओवरव्यू हमारे DNS server का ले लिया है। आगे जाकर हम यहाँ पर लुकअप जोन्स के बारे में जानेंगे, रिकॉर्ड्स के बारे में जानेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। दोस्तों मेरे साथ मेरे यूट्यूब चैनल कॉम्प्यूटर पर बने रहने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।